हाल ही में हमने देखा कि कैसे अंबानी की वेडिंग में बॉलीवुड के बड़े बड़े Stars को एक बस में ठूसा गया और वो आराम से उस बस में बैठे हैं। उनके चेहरे पर शिकस्त तक नहीं थी कि इतने लोगों को एक ही बस में क्यों ठूसा जा रहा है। और किसी ने तब कटाक्ष कसा था कि यही सेलिब्रिटीज हैं जो सेट पर चार चार वैनिटी वैन्स की डिमांड करते हैं। और अब ऐसे ही Stars पर भड़की है कोरियोग्राफर डायरेक्टर फराह खान। फराह खान ने अपने latest इंटरव्यू में खुलासा किया कि film इंडस्ट्री में ये चलन बहुत ज़्यादा हो चुका है। Stars के भाव इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि प्रोड्यूसर्स पर वो अब एक बोझ की तरह है। फराह खान ने बताया कि कई सेलिब्रिटीज़ ऐसे हैं जिनकी वैनिटीज़ जब तक सेट पर पार्क नहीं होती है तब तक वो एक्ट नहीं करेंगे। और तो और एक स्टार चार वैनिटी की डिमांड करता है, एक वैनिटी उनकी जिम के लिए, एक वैनिटी उनके स्टाफ मेंबर्स के लिए, एक वैनिटी में उनका खाना बनता है, उनके शेफ उनके कुक रहते हैं और एक वैनिटी वो खुद के लिए मांगते हैं। इन चीज़ों के बिना स्टार सेट पर आता तक नहीं है और जब तक उसकी चार वैनिटी उसे नहीं मिलती है तब तक वो काम तक नहीं करता है। फराह खान इस बात को लेकर बेहद नाराज़ है कि कैसे film इंडस्ट्री में इन दिनों सिर्फ Stars को अच्छी फैसिलिटी देने के लिए फिल्मों का बजट बढ़ रहा है, ना कि ये पैसा फिल्मों को अच्छी तरह से बनाने में लगाया जा रहा है। ऐसे में Stars की डिमांड जो है वो बोझ से ज़्यादा और कुछ नहीं। आपको बता दें कि हाल ही में bade miyan chote miyan film रिलीज हुई। Film ने ठीक ठाक बिजनेस भी किया, लेकिन उसके बावजूद ये film लॉस में है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इस film में akshay kumar ने 125 करोड़ रुपए की फीस ली है, जो अपने आप में एक अच्छा खासा अमाउंट है और इसी वजह से film का बजट साढ़े तीन सौ करोड़ हुआ। अब साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए ये film कमा नहीं पाई। ऐसे में ठीक ठाक कमाई के बावजूद ये film एक FLOP film कहला रही है।